शबरी निहारे रासिता आएंगे रामजी शबरी निहारे रासिता आएंगे रामजी मेरा भिधन्य जीवन बनाएंगे रामजी आखों से रोज अपने राहे निहारती आखों से रोज अपने राहों राहे निहारती आखों से बस रास्ते को निहारती रहती काटे लगे न कोई आएंगे रामजी आखों को इंतिजार है सरकार आपका ना जाने होगा कब हमें दीदार आपका आखों को इंतिजार है सरकार आपका कलियों मैं बेर बागों से चुन चुन किला रही खटे हो या हो मीठे हो खाएंगे रामजी सबरी निहार रास्ता आएंगे रामजी आएंगे जब रामजी चरणों में गिर पड़ी आएंगे जब रामजी चरणों में गिर पड़ी अशकों से धो रही है पाओं को रामजी अपने नेत्रों के जलसे पाँ धो रही है शवरी राम जी के चरण धो रही है नेत्रों के जलसे प्रेम में भीगी है वो शवरी छी जरब बताओ कव शवरी कासी को धाई कव पढ़ आई गीता सांचे मन के मीता रगुवर सांचे मन के मीता सांचे मन के मीता रगुवर सांचे मन के मीता सांचे मन के मीता रगुवर सांचे मन के मीता कव शवरी कासी को धाई कव पढ़े आई गीता सांचे मन के मीता रघुवर सांचे मन के मीता इसलिए आप सबरी से सीख लो कि भगवान जब भी मिलेंगे तो केवल प्रेम के बल पर मिलेंगे शवरी कव कासी कव शवरी कासी को धाई कव पढ़े आई गीता बताव शवरी कहा पढ़ने गई थी कौन सी विद्वान थी उसे तो भोग लगाने का भी ज्यान नहीं था पहले खाती फिर लगाती इतनी मतलब आप तो फिर मी भोग लगाना जानते हो अपने खाने से पहले लगाते हो लेकन भगवान ये नहीं देखते कि आपने खा लिया या नहीं खाया आपने पहले मुझे खेलाया या खुद खाया छोटे-छोटे बच्चे ना खा लेंगे फिर माने का तुमने भोग नहीं लगाया हाँ लगाते तो वो खाया हुआ भगवान के सामने लिए रख देंगे उन्हें पता नहीं कि जूठा क्या होता बस भगवान से ऐसा प्रैम हो ये भूल जाओ कि तुम कैसे हो हम शवरी की तरह वो बेचारी केवल रोती ही तो है राम आएंगे गुरु जी ने कहा है आएंगे आएंगे बस विश्वास बचनों पर विश्वास है और इंतिजार है और इंतिजार था राम जी आए तो क्या किया पूजा कहा करने आती चरणों को धोए अपने नेत्रों के जल से और आप भगवान को ना पानी से नहवाते हो आप बहुत गरीव लोग हैं आपके पास गंगा जल तो है पर नेत्रों का जल नहीं है शवरी बड़ी अमीर थी कम से कम उसके पास भगवान के चरण धोने के लिए खुद के नेत्रों का जल तो था हम लोग गरीव हैं के दो बूंद पानी आखों का नहीं जुड़ता के इस नेत्रों की जल से इनको नहवाए